जनपद हापुड़ में पुलिस ने मुठभेड़ के दौरान एक लाख के इनामी बदमाश मनोज भाटी को एनकाउंटर में ढेर कर दिया है तो वहीं दूसरे एक लाख के इनामी बदमाश अनुज को गिरफ्तार कर लिया है और कुछ बदमाश मौके का फायदा उठाकर फरार हो गए। पुलिस उनकी तलाश कर रही है। बताया जा रहा है कि एनकाउंटर में ढेर हुए बदमाश ने कुछ महीने पहले अपने साथियों के साथ हापुड़ कचहरी में हरियाणा जेल से पेशी पर आए बदमाश लखन की ताबड़तोड़ गोलियों से भूनकर हत्या कर दी थी, जिसके बाद से शार्पशूटर फरार चल रहे थे, जिन पर पुलिस ने एक एक लाख का इनाम घोषित किया था। वहीं मुखबिर की सूचना पर पुलिस ने शार्पशूटर मनोज भाटी और उसके साथी को कल हरियाणा से गिरफ्तार कर लिया था। बताया जा रहा है कि जब पुलिस बदमाश से एक पिस्टल बरामद करने के लिए बदमाश द्वारा बताए गए उस स्थान पर लेकर पहुंची तो बदमाश मनोज भाटी ने एक सिपाही का हथियार छीनकर पुलिस पर फायरिंग कर दी, जिसमें एक इंस्पेक्टर गोली लगने से घायल हो गए। वहीं जब पुलिस की तरफ से भी आत्मरक्षा के लिए फायरिंग की गई तो एनकाउंटर में एक लाख का इनामी मनोज भाटी ढेर हो गया, जबकि दूसरे एक लाख के इनामी बदमाश को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस अब इस मामले में आगे की आवश्यक वैधानिक कार्यवाही कर रही है।